तो आज बात करते हैं jade plant की। jade plant को lucky plant भी कहा जाता है और इसे घर में लगाना बहुत शुभ माना जाता है और यह किसी भी मौसम में आसानी से ग्रो हो जाता है और किसी छोटी से छोटी कटिंग भी आसानी से लग जाती है और इस प्लांट को पानी की भी ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती। अगर आप jade plant की कटिंग लगाना चाहते हो तो यह आसानी से लगा सकते हो और अगर इसे गर्मी के दिनों में यह कटिंग लगाते हो तो यह जल्दी से लग जाती है और सर्दी के मौसम में इसको लगाने में थोड़ा सा समय लग जाता है। दोस्तों, अगर आप इसे अच्छे से चलाना चाहते हो तो इसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी जो चीज़ है वह है अच्छी लाइट और सनलाइट। हमें ऐसा लगता है कि यह इंडोर प्लांट है तो इसको सनलाइट की ज़रूरत नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं है, इसको सनलाइट की बहुत ज़रूरत है। अगर इसको सनलाइट नहीं मिलेगी तो यह अच्छे से ग्रोथ नहीं करेगा। तो दोस्तों, इसे डायरेक्ट तीन या चार घंटे की सनलाइट देनी चाहिए, तभी यह अच्छे से ग्रोथ करेगा और इसकी पत्तियाँ मोटी-मोटी रहेंगी। और अगर हम इसके साथ ओवर पार्टिंग करेंगे तो यह दोस्तों पौधा बचेगा नहीं और इसकी पत्तियाँ बिल्कुल पीली हो जाएँगी, बेजान हो जाएँगी। तो इसके साथ हमें और पार्टिंग नहीं करनी चाहिए। तो कम से कम चार या पाँच दिन में पानी देना चाहिए और सर्दियों के मौसम में आठ या नौ दिन में पानी देना चाहिए। और दोस्तों, इसकी जो मिट्टी है वह बहुत ज़्यादा पोरस नहीं होनी चाहिए, इसकी मिट्टी सूखी सूखी रहनी चाहिए, तभी यह पौधा अच्छे से ग्रोथ करेगा। और यह पौधा तभी सुंदर लगता है जब इसकी पत्तियाँ मोटी-मोटी होती हैं। अब बात करें तो इसमें फर्टिलाइज़र की, तो दोस्तों इसमें महीने में एक बार देना चाहिए। जैसे आधा चम्मच चाय पत्ती और आधा चम्मच कॉफ़ी और दोनों को मिक्स करके बॉयल कर लो और ठंडा होने के बाद, छानने के बाद इसको इसमें डाल सकते हो, तभी यह डाल सकते हो और यह दोस्तों अच्छे से ग्रोथ करेगा। और दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो उसे लाइक करना और शेयर करना और मेरे चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब करना।